खुश खबरी खुश खबरी खुश खबरी पाकिस्तान से आई है हिंदुस्तान के लिए एक बड़ी खुश खबरी जानते हैं क्योंकि उसकी वज़ा से है यह महिला यह महिला कौन है वो आपको आगे बताएंगे मगर उससे पहले याद कीजिए पडोसी मुल्क पाकिस्तान से अकसर अलपसंख्यक हिंदुओं की किड्नैपिंग और धर्म परिवर्तन की खबरें सामने आती रही हैं लेकिन ऐसा पहली बार हुआ है जब पाकिस्तान से खबर आई है कि एक बड़े पत पर किसी हिंदु यानि हिंदुों को उचे सरकारी पदों पर नहीं जाने दिया जाता लेकिन साल 1947 में पाकिस्तान बनने के बाद अब जाकर ऐसा मौका आया है जब कोई हिंदु लड़की पाकिस्तान के किसी प्रांत में पुलिस महकमे में उचे ओधे पर पहुंची है मनीशा रोपिता की उ मेरी प्राइमरी एजुकेशन, सेकंडरी एजुकेशन दोनों जेकवाबाद से हैं तो वहां पर गल्स एजुकेशन का इतना कोई रुजहान नहीं था और मेरा मानना यह है कि जिस माश्रे में सबसे ज्यादा विक्टम्स ओरते हों तो आपका प्रोटेक्टर भी एक ओरत ही होनी चाहिए तो हमें बहुत ज्यादा जरुवत है कि हमारे पास प्रोटेक्टर्स विमेन हो तो विद इस इंस्पाइरेशन इन विद इस मोटिफ मैंने हमेशा आई ओल्वेज वांटी तो गो फॉर पुलीस मरीशा रोपिटा ने कहा कि उनका सपना पुलिस विभाग में जाना था जो की अब पूरा हो गया है अपनी तरफ से वा पूरी कोशिश करेंगी पुलिस विभाग को अपना बैस्ट दे सकें दरसल मनीशा रोपिटा का मानना है कि महिलाओं की सुरक्षा के लिए पुलिस विभाग में ज्यादा-तर महिलाओं के रहने से महिलाइं अपने आपको सुरक्षित महसूस करती है और यही कारण रहा कि उन्होंने भी पुलिस में जाने की सोची अब पाकिस्तानी युवा मनीशा रोपिटा की तारीफ कर रहे हैं सोशल मीडिया पर मनीशा रोपिटा को काफी बधाई के संदेश भेजे जा रहे हैं और लोग कामना कर रहे हैं कि भविश्य में वो काफी तरक्षी करें और अपना एक अलग मुकाम बनाए ताकि आने वाले वक्त में दूसरी अलप संख्यक बेटियों को भी उनसे प्रेणा मिले मनीशा को न्यूज वर्ल इंडिया की तरफ से भी ठेर सारी बधाई और शुब कामनाए ब्योरो रिपोर्ट न्यूज वर्ल इंडिया